हेलो दोस्तों, Alltrickinfo यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज इस video में Polylang वर्डप्रेस प्लगइन के बारे में बता रहा हूं। तो चलिए जानते हैं कि Polylang वर्डप्रेस प्लगइन क्या है और यह हमारे किस काम आ सकता है। यदि आपके पास कोई website है और यदि आपको अलग अलग लैंग्वेज आती है तो आप चाहेंगे कि आप जो भी पोस्ट लिखें वो मल्टी लैंग्वेज पोस्ट हो, यानी कि आपकी पोस्ट अलग अलग लैंग्वेज में हो ताकि हर लैंग्वेज के यूजर्स आपकी पोस्ट समझ सकें और आपके ब्लॉग में अलग अलग लैंग्वेज से ट्रैफिक आए। यदि आपको अलग अलग लैंग्वेज में पोस्ट लिखना है तो आपके पास दो रास्ते हैं। नंबर वन यह है कि आप दो website बनाएं और दोनों में अलग अलग लैंग्वेज की पोस्ट लिखें, पर इसमें आपको दो website एक साथ मैनेज करनी होगी और दोनों website में मेहनत करनी पड़ेगी और दोनों ही website को रैंक कराना होगा, तब जाके आपको अलग-अलग लैंग्वेजेस से अच्छा बेनिफिट मिलेगा। और नंबर दो यह है कि आपके पास जो website है उसी में मल्टी लैंग्वेज में पोस्ट करना, परंतु इसमें भी एक प्रॉब्लम है। यदि आप दो अलग-अलग लैंग्वेज की पोस्ट एक ही website में करोगे तो आपका जो होम पेज है उसकी बैंड बज जाएगी, मतलब कि आपका जो होम पेज है उसमें दोनों लैंग्वेज की पोस्ट मिक्स हो जाएगी, जो कि आप बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे। और इसी प्रॉब्लम को दूर करता है Polylang वर्डप्रेस प्लगइन। इस प्लगइन की मदद से हम एक ही website में मल्टी लैंग्वेज पोस्ट डाल सकते हैं और पोस्ट होम पेज में मिक्स भी नहीं होती है। जब हम Polylang Plugin का यूज करके अपनी website को Multi Language Website बनाते हैं तो हमारी website का अलग-अलग लैंग्वेज के लिए अलग-अलग इंटरफेस होता है। मतलब यदि यूजर इंग्लिश वर्जन में गया है तो उसको website का इंग्लिश इंटरफेस ही दिखाई देगा और यदि यूजर हिंदी लैंग्वेज में गया है तो यूजर्स को हिंदी इंटरफेस ही दिखाई देगा। Polylang Plugin का यूज करके हम अपनी website में लैंग्वेज स्विचर भी ऐड कर सकते हैं, जिससे यूजर हमारी website को और पोस्ट को अलग-अलग लैंग्वेज में स्विच कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं Polylang Plugin का यूज करके बनाई गई अपनी website दिखाता हूं, जिससे कि आप समझ जाएंगे कि यह किस तरह से काम करेगा और आपकी Multi Language Website किस तरह से दिखाई देगी। Polylang Plugin का यूज करके बनाई गई Multi Language Website का एग्जाम्पल देखने के लिए मैं ओपन करता हूं अपनी Multi Language Website. तो हम यहां पे एड्रेस बार पर क्लिक करेंगे और टाइप करेंगे अपनी website का URL। तो यहाँ पे आ चुका है मेरी website का जो रियल URL है Alltrickinfo डॉट इन। तो हम करते हैं एंटर पर क्लिक, जिससे कि हमारी website ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरी website का जो हिंदी इंटरफेस है वह ओपन हो चुका है। मेरी website पहले हिंदी में थी, उसके बाद मैंने इसे मल्टी लैंग्वेज में स्विच करके इसे इंग्लिश वर्जन में भी कर रखा हूँ। तो हम चलते हैं यहाँ पे, यहाँ से करते हैं हम लैंग्वेज स्विच। ओके, तो यहाँ पे हम इंग्लिश पर क्लिक करेंगे, जिससे कि मेरी website इंग्लिश वर्जन में स्विच हो जाएगी। ओके, तो हम यहाँ पे इंग्लिश पर क्लिक करते हैं।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी website इंग्लिश वर्जन में भी स्विच हो चुकी है और यहाँ पे सभी सारी की सारी पोस्ट इंग्लिश में ही दिखाई दे रही है। ओके, यदि हम यहाँ पे फिर से कि हिंदी में क्लिक करेंगे तो हमारी website में सारी की सारी पोस्ट हिंदी में दिखाई देगी और हमारी website हिंदी वर्जन में स्विच हो जाएगी। आप देख सकते हैं सभी पोस्ट हिंदी में ही दिखाई दे रही है। तो चलिए हम अपनी website को फिर से इंग्लिश वर्जन में ओपन करते हैं और यहाँ से हम कोई भी, अब हम यहाँ से कोई भी पोस्ट को ओपन करते हैं। मान लो हमारी website की यह पोस्ट है जो कि इंग्लिश में है और यदि कोई इसे हिंदी में पढ़ना चाहता है तो बस वह हिंदी पे क्लिक करेगा तो हमारी website की जो पोस्ट है वह हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगी। मतलब कि हिंदी वर्जन की जो पोस्ट है वह यहाँ ओपन हो जाएगी। तो हम क्लिक करते हैं हिंदी पे, तो आप देख सकते हैं वहाँ पे हिंदी में हो चुकी है और यूज़र उस पोस्ट को हिंदी में भी पढ़ सकता है। दोस्तों Polylang Plugin का यूज करके Multi Language Website कैसे बनाते हैं और Polylang का फुल सेटअप कैसे करते हैं यह हम किसी दूसरे video में जानेंगे। दोस्तों Polylang Plugin का यूज करके हम इस तरह की Multi Language Website बना सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और ज़रूर कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, video को लाइक और शेयर जरूर करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय। यार शेयर ज़रूर कर देना।